केल्शियम एक रासाइनिक तत्व है जिसकी हमारे शरीर को बहुत जादा जरूरत होती है ये शरीर में सबसे प्रचूर मात्रा में पाया जाने वाला खरीज है और अच्छे स्वास्त के लिए इसे महत्वपूर माना गया है दिमाग और शरीर के अन्य हिस्सों के बीच हेल्द प्रतिक रूप से पाया जाता है जबकि कुछ प्रोडक्ट्स और सप्लिमेंट में इसे डाला जाता है मानव शरीर में कैल्शियम कई तरह की भूमिका अदा करता है केल्शियम के साथ साथ शरीर को विटामिन्स की खास तोर से जरूरत होती है हड्यों की सेहत के लिए कैल्शियम को अवशोशित करने में शरीर की मदद करता है दूद ब्रॉकली और टोफू कैल्शियम की प्रमुक स्त्रोतों में से एक है कैल्शियम शरीर में कई तरह की भूमिका निभाता है यह एक प्रकार का मिन्रल है जिसे मुख्य रूप से हड्डियों की स्वास्त के सा आदी में उपयोगी है शरीर में केल्शियम की कमी से होने वाले रोग मास पेशियों का हिलना केल्शियम की कमी से होने वाली बीमारियों से जूज रहे लोगों को मास पेशियों की गती में महत्वपूर कठनाईयों का सामना करना पड़ता है इनमें मास पेशियों में दर्द और एठन चलते समय बाहों और जांगों में दर्द, हाथ मूं और पैरों में जुनजुनी और सुनता की भावना शामिल है। गंभीर कमी में मास पेश्यों की समस्याएं व्यक्तियों में आक्षय पैदा कर सकती हैं। दातों की समस्या मानव शरीर में कैल्शियम की अधिक्तम मात्रा, हड्डियों और दातों में होती है, जिसकी कमी से दातों की समस्या से बचा नहीं जा सकता है। परियाप्त केल्शियम की कमी वाले लोगों के लिए दातों की सडन, मसूडों में जलन, भंगुर दात और कमजोर जड़े आम समस्याएं हैं। इसके अलावा शिश्यों में दातों के विकास में कमी आम है। नाखून, बाल और त्वचा में समस्याएं। मानव शरीर में लगातार केल्शियम की कमी से त्वचा सम्बंदी समस्याएं हो सकती हैं। जिसमें अत्यधिक सूखी त्वचा भी शामिल है। यह एक्जिमा या सोराइसिस भी पैदा कर सकता है। जिससे त्वचा पर खुजली या सूखे धब्बे हो सकते हैं। इसके अलावा केल्शियम की कमी वाले लोगों के नाखून तूटे या भंगुर हो सकते हैं। रूखे बालों के अलावा यह एलोपेसिया से भी पीडित हो सकते हैं। जिसमें बालों के जढ़ने की समस्या भी शामिल है। थकान। मानव शरीर में केल्शियम की कमी से गंभीर ठकान हो सकती है इसमें चक्कर आना और सुस्ति की भावना और उर्जा की कमी भी शामिल है इसके अलावा केल्शियम की कमी वाले व्यक्तियों में चक्कर आना और ब्रेन फॉक भी तुरलब नहीं है यह लंबे समय तक भ्रम भुलक और फोकस की कमी का कारण बन सकता है। यह केल्शन की कमी से हुने वाली एक और बीमारी है। जब इसका निदान किया जाता है तो व्यक्ति की हड़ी द्रव्यमान खो देती है। जिससे उनकी हड़ीया कमजोर हो जाती है। रोग के लक्षन जादतर ध्यान देने योगें नहीं होते हैं, क्योंकि हड़ी के द्रव्यमान का नुकसान दर्दनाक नहीं होता है, युवा अवस्था में मानव शरीर हड्यों को तोड़ता रहता है और नई हड्यों का निर्मान करता रहता है, जिससे व्रद लोगों में य यहां बीमारी होने का खत्रा अधिक होता है। वही केलशियम से होने वाली ऐसी ही एक और बीमारी ऑस्टियोपॉरोसिस है। इससे हड्यां कमजोर और भंगुर हो जाती हैं। गंभीर ऑस्टियोपॉरोसिस की स्तिति में खासने से भी हड्डी तूट सकती है। यह जादातर 50 वर्ष से अधिक उम्र की महिलाओं में पाया जाता है। इसके अलावा सास की तकलीफ, पीट के निचले हिसे में दर्द और बार बार हड़ी तूटना इस बीमारी के सामाने लक्षण है। केलशियम की कमी को पूरा करने के लिए इन आहारों का स्थमाल कर सकते हैं दूद, मचली, बादाम, औरेंज जूस, चीज, योगर्ट, ब्रॉकली, अंजीर, वेह प्रोटीन, शरीड में विटामिन की कमी से होने वाले रोग, विटामिन कार्बनिक योगिक होते हैं, जिनकी ज मानव शरीर या तो उनका प्रयापत उत्पादन नहीं करता है, या यह किसी भी प्रकार का उत्पादन नहीं करता है, विभिन विटामिनों की मानव शरीर में अलग-अलग भूमी का होती है, और उनकी विभिन मात्रा में आवशक्ता होती है, विटामिन ए, शरीर में विट दातों और मसूडों के लिए जरूरी होता है शरी में विटामिन A की कमी से रतोंधी और आखों की आस्क पास सफेध हिस्से में धब्बे की परिशानी हो सकती है इसके अलावा यह हमारे ब्लड में केल्शियम का स्तर बनाए रखने में मददगार होता है जिससे हमारी हड्या म संभावना भी होती है शरी में विटामिन A की पूर्टी के लिए गाजर, दूद, हरी सबजियां, फलियां, पीले रंग की सबजियां जैसे आहार का सेवन करना चाहिए विटामिन B विटामिन B में कई कॉंप्लेक्स होते हैं जिसमें B1, B2, B3, B5, B6, B7 और B12 शामिल है यह हमारे शरीर में जीन और DNA की निर्मान में मददगार होता है शरीर में red blood cells का निर्मान भी विटामिन B की मदद से किया जाता है शरीर में विटामिन B की कमी से बैरी-बैरी होने की स संभावना अत्यदिक होती है इसके अलावा विटामिन B की कमी से एनीमिया मांसिक समस्याएं होने का खत्रा अधिक रहता है विटामिन B की पूर्ति के लिए मचली मीट अंडा जैसे खाद्य परदार्थों का सेवन करना चाहिए विटामिन C शरीर में विटामिन C की कमी से अधिकतर मामलों में सकर्वी यानी मसूरों से जुड़ी परेशानी होने की संभावना होती है इसके अलावा शरीर में विटामिन C की कमी से इम्मिनटी वीक हो जाती है इसके अलावा इसकी कमी से शरीर में थकान, जोडो और मास पे कूरा करने के लिए मौसमी आमला नीबू संत्रा कटहल अंगूर पुधीना टमाटर जैसे खाद्य प्रदार्थों को शामिल करना चाहिए विटामिन डी शरीर में विटामिन डी की कमी से हड्डियां कमजोर होने लगती हैं साथ ही इसकी वज़े से हाथ और पैरों की हड्डि टेड़ी हो सकती हैं शरीर में विटामिन डी की कमी से मोटापा बढ़ सकता है सूरे की किर्णों को विटामिन डी का प्रमुखस्त्रोत माना जाता है अगर आप शरीर में विटामिन डी की पूर्ति करना चाहते हैं तो कम से कम 15 मिनट तक सूरे की रौशनी में बैठें इसक पर विप्री दसर पर सकता है इसके अलावा शरील में विटामिन E कॉलेस्ट्रॉल के स्तर को बनाये रखता है यह एक गुलंशील विटामिन है हमारे शरील में यह एंटी ऑक्सिडेंट के रूप में कारे करता है शरील में विटामिन E की पूर्ती के लिए ड्राइफूट्स स सुरज मुखी के बीच शकरकंद सरसो इत्यादी का सेवन किया जा सकता है विटामिन के शरीर में विटामिन क की कमी से एठन हीमोफीलिया जैसी बिमारी होने की संभावना होती है इसकी पूर्ति के लिए दूध पनीर दही इत्यादी का सेवन करना चाहिए इसके अलावा मासाहारी युक्त भोजन का सेवन करने के लिए चिकन, अंडे, इत्यादी का सेवन कर सकते हैं। ध्यान रखें कि स्वस्त शरी के लिए विटामिन बहुत जरूरी होता है। ऐसे में इसके पूर्ती के लिए हमें अपने खादे प्रदार्थों में संपूर्ण आहर को शामिल करने की आवशकता होती है। अगर आपके शरीन में किसी भी विटामिन की कमी है तो डॉक्टर की सलहा पर विटामिन की कमी को पूरा करने के लिए उचित आहार ज़रूर लें ऐसे ही हकीम सहाब की तजर्बे का फायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलिमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बिटन को दबाना ना भूलें ताकि हकीम सहाब के घरे लून उसको से जादा से जादा आप फायदा उठा सके